हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके साथ kacche chawal se बने बहुत ही चटपटे और कुरकुरे नाश्ते की रेसिपी शेयर करेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर एक कप हमने चावल लिया है। कोई भी चावल आप इस नाश्ते के लिए ले सकते हैं। तो चावल को हमें धुलना नहीं है, तो इसलिए इन्हें अच्छे से हमने पोंछ लिया है। अब इनको मिक्सी के जार में हम डाल देते हैं और इनको हम पीसेंगे। तो चलिए पहले इसे हम पीस लेते हैं। आप इस नाश्ते को चावल के आटे से भी बना सकते हैं, पर इस तरह से चावल पीस के बनाएंगे ना तो नाश्ता ज़्यादा अच्छा बनेगा। तो यहाँ पर हमने चावल को पीस लिया है, हल्का सा ये दरदरा है। तो चलिए इसको एक बाउल में हम निकाल लेते हैं। तो जैसे सूजी होती है ना, वैसे ही इसमें छोटा-छोटा सा दाना है। अगर आप चावल के आटे से बनाएंगे ना तो चावल का आटा बहुत ही ज़्यादा बारीक होता है। तो चावल पीस के बनाइएगा, बहुत टेस्टी नाश्ता बनेगा। और इसी में दो चम्मच हम सूजी डाल देंगे। सूजी से नाश्ते में बढ़िया बाइंडिंग आएगी। तो दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और अब इसमें हम डालेंगे छाछ। तो जिस कप से हमने चावल लिया था ना, उसी कप से हम छाछ लेंगे। तो पहले एक कप छाछ हम डाल देते हैं और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। तो ये देखिए, चावल के आटे और सूजी ने सारे ही छाछ को सोख कर लिया है और गाढ़ा सा ये बैटर बनकर तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास छाछ ना हो तो आप इसमें एक कप दही और एक कप पानी डालिएगा। तो एक कप छाछ इसमें हम और डाल देते हैं और एक बार वापस से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने दो कप छाछ डाला है और अगर आप दही डाल रहे हो तो एक कप दही और एक कप पानी डालिएगा। और ये लीजिए, अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है। पाँच मिनट के लिए इसे हम ढककर रख देते हैं, जिससे ये थोड़ा सेट हो जाएगा। तो पाँच मिनट हो गए हैं और ये देखिए बैटर है ना थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। ये देखिए, तो ये हमारे चावल के आटे और सूजी का बैटर बनकर तैयार है। तो चलिए अब नाश्ता बनाते हैं। तो पैन में एक चम्मच हम तेल डालेंगे और इसी में एक छोटी चम्मच सरसों दाना, एक छोटी चम्मच उड़द दाल और एक ही चम्मच चने की दाल डालेंगे और इनको अच्छे से हम भून लेंगे। तो ये देखिए, इनको हमने भून लिया है और दाल और सरसों है ना थोड़ी सी चटकने लगी है। अब इसमें बारीक कटी हुई दो हरी मिर्च डाल देते हैं। आधा इंच अदरक का टुकड़ा है जिसे हमने ग्रेट कर लिया है। कुछ करी पत्ते भी इसमें हमने तोड़कर डाल दिए हैं। इनको भी कुछ सेकेंड के लिए हम भून लेंगे। तो ये हमारा तड़का तैयार हो गया है। सबसे लास्ट में इसमें दो चम्मच सफ़ेद वाला हमने तिल डाल दिया है। तिल को भूनेंगे नहीं, बस तड़के में मिक्स करेंगे। तिल बहुत जल्दी जल जाता है, इसलिए इसे हमने सबसे बाद में डाला है। अब जो चावल का बैटर है उसको एक बार अच्छे से हिलाएंगे, गैस की फ्लेम लो कर देंगे और इस तड़के में डाल देंगे।
और इसी में डाल देते हैं नमक। तो नमक आप स्वाद के अनुसार डालिएगा। साथ में एक चम्मच इसमें हमने चिली फ्लेक्स भी डाल दिया है। और अब इसे लगातार चलाते हुए गाढ़ा करेंगे जब तक ये पूरी तरह से पैन को छोड़ ना दे और डो की तरह से ना हो जाए। तो इसे लगातार चलाते रहिएगा, नहीं तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे। तो बहुत जल्दी से ये देखिए गाढ़ा होने लगा है। और इसे आप नॉन स्टिक कढ़ाई में ही पकाइएगा जिससे ये चिपके ना। और अब इसी में हमने कटी हुई हरी धनिया डाल दी है और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक मिनट के लिए इसे हम और पकाएंगे जिससे ये थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा। तो ये देखिए हमारे नाश्ते का डो बनकर तैयार हो गया है। अब गैस को बंद कर देंगे और पाँच मिनट के लिए इसे हम ढककर रख देंगे जिससे भाप में भी ये थोड़ी सी पक जाएगा। तो पाँच मिनट हो गए हैं और ये देखिए अभी भी ये काफ़ी गर्म है। तो एक बर्तन में इसको हम पलट लेते हैं और थोड़ा सा इसे स्पैचुला से फैला देंगे जिससे ये जल्दी से ठंडा हो जाए और थोड़ी देर के लिए इसे खुला ही हम छोड़ देंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसे फैला दिया है और अब ये हल्का सा गर्म है, हाथ से इसे टच कर सकते हैं। तो पूरी तरह से इसे हम ठंडा नहीं करेंगे, जब ये हल्का गर्म हो तभी इसे अच्छे से मसलते हुए हम चिकना कर लेंगे जिससे इसमें जो भी अगर लम्स वगैरह होंगे ना वो भी ख़त्म हो जाएंगे। तो ये डो आपके हाथों में बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं और बहुत आसानी से ये देखिए डो बनकर तैयार हो गया। और अब आप जिस शेप में चाहें नाश्ता बना सकते हैं। आप चाहें तो इसको गोल गोल इस तरह से भी ये देखिए नाश्ता बना सकते हैं। चाहें तो आप इसे सिलेंडर का शेप देते हुए भी नाश्ता बना सकते हैं, ये देखिए। और तीसरा तरीका हम आपको और बताते हैं। हथेलियों से इसे गोल करेंगे, हल्का सा प्रेस देते हुए चपटा करेंगे और इसे टिक्की का शेप देंगे, ये देखिए। और बीच में अगर होल कर देंगे तो ये मेदू बड़ा के शेप में हो जाएगा। तो जैसे शेप में चाहें वैसे आप इसका नाश्ता बना सकते हैं, पर आज हम इसको ट्रायंगल शेप देंगे। तो यहाँ पर हमने एक थाली ली है और इसको हमने उल्टा रख लिया है। अब नाश्ते के डो को रखेंगे और इसको फैला देंगे। ये देखिए जब ये गर्म हो ना तभी आप ये काम करिएगा, पूरी तरह से इसे ठंडा मत होने दीजिएगा। और इसे बेलन से थोड़ा सा बेल लेंगे जिससे ये ऊपर से भी चिकना हो जाएगा, ये देखिए। और अब साइड को हल्का सा दबाते हुए चौकोर शेप दे देंगे, ये देखिए इस तरह से। और एक बार हल्का सा और बेल लेंगे जिससे ये बिल्कुल प्लेन हो जाएगा, ये देखिए। तो चलिए अब इसके पीस करेंगे। तो सबसे पहले साइड के पार्ट को हम निकाल देते हैं। तो ये देखिए कितनी आसानी से इसके पीस हो रहे हैं, बिल्कुल भी ये चाकू में चिपक नहीं रहा है।
और अब इसके हम किनारों को अलग कर देंगे और इसके अब हम पीस करेंगे। तो इसमें भी आप जैसे चाहें पीस कर सकते हैं, पर हम इसको ट्रायंगल शेप दे रहे हैं तो इसे हम थोड़े से बड़े बड़े पीस कर रहे हैं। ये देखिए इस तरह से। और अब बीच से और एक बार कट कर लेंगे, ये देखिए इस तरह से। तो इस तरह से हमारे ट्रायंगल शेप में नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। तो एक पीस हम आपको निकाल कर भी दिखाते हैं। ये देखिए कितने बढ़िया हमारे नाश्ते के पीस बने हैं, ये देखिए। तो इसी तरह से सारे पीसों को हम निकाल लेते हैं। आप इस तरह से इसे बनाकर फ्रिज में दो से तीन दिन के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब आपको खाना हो तब आप इन्हें फ्राई कर लीजिए। पाँच मिनट में आपका नाश्ता बन जाएगा। तो चलिए अब इन्हें हम फ्राई करते हैं। तो यहाँ पर पैन में तेज़ गरम तेल हमने कर लिया है और इसमें नाश्ते के पीस को हम डाल देते हैं। तो जितना आता है उतना हम डाल देंगे और तुरंत ही इसे टच नहीं करेंगे। जब एक साइड से हल्का सा गोल्डन कलर आ जाएगा तभी इसे हम पलटेंगे। तो ये देखिए इन्हें पलट रहे हैं और कितना बढ़िया नाश्ते पे कलर आ गया है। तो दूसरी साइड से भी इन्हें हम बढ़िया गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। इन्हें आप हाई फ्लेम पर ही सेकिएगा, लो फ्लेम पर अगर आप इन्हें सेकेंगे ना तो ये ऑयली हो जाएँगे। चावल का आटा पहले से ही पका हुआ है तो इन्हें फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो ये देखिए दोनों साइड से नाश्ते पे बहुत बढ़िया कलर आ चुका है। तो चलिए अब इसको हम निकाल लेते हैं और बाकी का जो नाश्ता है वो भी बिल्कुल इसी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए कितना कुरकुरा और मज़ेदार हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। तो सारा नाश्ता इसी तरह से हमने तैयार कर लिया है और ये कितना क्रिस्पी है, इसकी आवाज़ भी सुनाते हैं। ये देखिए सुनी आपने आवाज़, ऊपर से जितना क्रिस्पी है ना अंदर से उतना ही ज़्यादा सॉफ्ट है। ये देखिए तोड़कर भी हम आपको दिखा रहे हैं, बिल्कुल भी ये ऑयली नहीं होता। आप इसे सुबह ब्रेकफास्ट में या शाम की चाय के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बनते हैं और घर के सामान से ही बनकर तैयार हो जाते हैं। उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा और रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। ऐसी ही नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.